हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और आज हम लेकर आए हैं Class 12th वालों के लिए Physics में जो हम स्टार्ट जो हम पहले ही चला रहे थे 2021 का सेट नंबर दो, इसी को कंटिन्यू करेंगे। इसके कई सारे सवाल हम लगवा चुके हैं, कई सारे क्वेश्चंस को हमने सॉल्व करा दिया है। आज कराएँगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ का अड़ा। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, लिखा हुआ है ऊर्जा बैंड डायग्राम के आधार पर चालक, कुचालक और अर्धचालक में आपको अंतर स्पष्ट करना है। इससे पहले इस सॉल्व इस क्वेश्चन को सॉल्व कराने से पहले आपको बता देते हैं कि हमारा एक चैनल है टेलीग्राम पर। टेलीग्राम पर ये जो हमारा चैनल का नेम है Depth Study, इसी के नेम से ही टेलीग्राम पर चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। क्योंकि आज जितनी भी आपको ये सारी पीडीएफ जो है, जितना भी आपको यहाँ पर कंटेंट कराया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, वो सारा जो है पीडीएफ में और जो नोट्स हैं ये सारे आपको Depth Study टेलीग्राम पर ही मिलेंगे। तो चाहें तो आप वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए इस सवाल को सॉल्व कराते हैं जो क्वेश्चन लिखा हुआ है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ये पता होना चाहिए कि ऊर्जा बैंड डायग्राम, ऊर्जा बैंड क्या है। ऊर्जा बैंड एक सिद्धांत है, अभी आपको इसके बारे में बताएँगे। इसका एक डायग्राम है, उसको समझा देंगे तो आपको चालक और कुचालक और अर्धचालक में अंतर स्पष्ट करने में आसानी हो जाएगी। सबसे पहले इस डायग्राम को समझ लेते हैं क्योंकि इसी के आधार पर आपको अंतर समझना होगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये यहाँ पर एक डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा। यही है ऊर्जा, यहाँ पर लिखा हुआ है ऊर्जा बैंड डायग्राम। ये जो बना हुआ है ये ऊर्जा बैंड डायग्राम ही है। क्या किया है समझाते हैं। सबसे पहले ये जो ऊपर वाले बॉक्सेस हैं ये क्या है, चालन बैंड है, ठीक है। ये वाला भी चालन बैंड है, ये वाला भी चालन बैंड है और ये वाला भी चालन बैंड है। इसी तरीके से जो नीचे वाला बॉक्स ये बना रखा है ये क्या है, ये संयोजी बैंड है, ये वाला भी संयोजी बैंड है, ये वाला भी संयोजी बैंड है। इसमें क्या दिखा रखा है, इस चीज़ को हमने चालक दिखा रखा है कि ये जो पूरा बना हुआ है ये चालक हमने मान रखा है। बीच वाला जो है इसको हमने क्या मान लिया है, अर्धचालक मान लिया है। और ये जो लास्ट वाला है इसको हमने कुचालक मान लिया है, क्योंकि आपको क्या करना है, क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ है कि चालक, कुचालक और अर्धचालक में अंतर दिखाना है आपको। तो अंतर के लिए हमने ये डायग्राम बनाया है। क्या किया है फिर से बताते हैं। ये वाला चालक पदार्थ है, ये वाला कुचा, ये वाला अर्धचालक है और ये वाला क्या है, कुचालक है। आप इसमें ध्यान से देख रहे होंगे अंतर आपको साफ-साफ दिख रहा होगा कि इन दोनों बॉक्सों के बीच कोई भी डिफरेंस नहीं है, बीच में कोई भी अंतर नहीं है, कोई भी गैप नहीं है, आप ये कह सकते हैं। लेकिन ये जो अर्धचालक वाला है इसमें दोनों बॉक्सेस के बीच में थोड़ा सा गैप है, लेकिन जो कुचालक वाला है इसमें बहुत ज़्यादा गैप है। तो ये जो गैप है तो गैप को किससे लिखते हैं, जी से लिखते हैं। गैप का मतलब है अंतराल, गैप का मतलब क्या है, अंतराल, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या बोलेंगे हम, एनर्जी गैप बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एनर्जी गैप। एनर्जी का मतलब क्या होता है, ऊर्जा अंतराल। तो यानी जो ये जो आपको गैप दिख रहा है वो क्या है, ईजी। ईजी का मतलब क्या है, ऊर्जा अंतराल। इंग्लिश में बोले तो एनर्जी गैप। तो समझ में आपको आ गया। ऊपर वाले हम क्या बोलेंगे, ये सारे क्या है, ये है चालन बैंड, और ये जो नीचे वाले बॉक्सेस हैं इनको हम क्या बोलेंगे, संयोजी बैंड। तो हमने यहाँ पर लिख भी दिया है। अब इसके बारे में थोड़ा सा लिखेंगे। क्या लिखा हमने कि बैंड सिद्धांत के बारे में कि सभी प्रकार के तत्वों में दो प्रकार के बैंड होते हैं, यानी आप कोई भी एलिमेंट ले लीजिए उसमें दो ही प्रकार के बैंड होते हैं, एक होता है संयोजी और दूसरा क्या होता है चालन। अभी हमने आपको दिखाया था ऊपर वाला क्या था, चालन था, और नीचे वाला क्या था, संयोजी बैंड था। फिर क्या लिख दिया कि संयोजी बैंड में संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब जाहिर सी बात है संयोजी बैंड का नाम है तो इसमें इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो भी संयोजी होंगे, जो चालन बैंड में प्रवेश करते हैं और धारा का प्रवाह यहाँ पे प्रवाह होगा, ठीक है, तो प्रवाह आप कर लीजिएगा, प्रवाह होता है। क्या किया हमने, क्या लिखा है कि संयोजी बैंड में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी इस वाले बॉक्स में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ ऊपर वाले में यानी कि चालन बैंड में चले जाते हैं। जाने का मतलब है कि इसी के थ्रू क्या होता है, धारा का प्रवाह होता है, यानी कि करंट हो आता है। इसी तरीके से आगे हम लिखेंगे कि चालक पदार्थों में क्या होता है, इन दोनों बैंडों के बीच कोई भी अंतर नहीं होता। अभी हमने ऊपर आपको दिखा दिया कुछ इस तरीके से था, इन दोनों बैंडों के बीच कोई अंतर था नहीं था। नहीं था का मतलब क्या है, यही लाइन हमने लिख दी कि चालक पदार्थों में इन बैंडों के बीच कोई भी अंतर नहीं होता है और आसानी से इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में चले जाते हैं, यानी संयोजी बैंड से जो इलेक्ट्रॉन है वो चालन बैंड में बहुत आसान तरीके से चले जाते हैं। लेकिन क्या होता है, कुचालक में ये अंतर बहुत ज़्यादा होता है। अभी दिखाया था लास्ट वाला कुचालक था और उसमें अंतर जो था वो बहुत ज़्यादा था, तो वही लाइन लिख दी है। और अंतर बहुत ज़्यादा है तो इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन जो है वो चालन बैंड तक नहीं पहुंच पाता है। अर्धचालकों में अंतर जो होता है वो कुचालक से कम होता है और इस अंतर को ही हम ऊर्जा अंतराल कहते हैं। तो देखिए हमने डिफरेंस बता दिया, अर्धचालक और कुचालक और हमारा चालक में तीनों में अंतर भी बता दिया और हमने यहाँ पे डायग्राम भी बना दिया। फिर से हम अगर आपको फिर से याद करवाएं तो आपको याद भी हो जाएगा। क्या याद हो जाएगा, सबसे पहले कोई भी एलिमेंट होगा तो उसमें दो तरीके के बैंड होंगे। साथ साथ में बोलिए, कोई भी सभी प्रकार के तत्वों में दो प्रकार के बैंड होते हैं। एक कौन सा होता है, चालन बैंड, एक होता है संयोजी बैंड। आप चाहे लिख लीजिए, एक होता है संयोजी बैंड और दूसरा होता है चालन बैंड। जिससे क्या होते हैं, संयोजी बैंड में क्या होते हैं, संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, चालन बैंड। और फिर क्या करते हैं, चालन बैंड में जब चालक पदार्थ की बात करेंगे तो चालक पदार्थ में संयोजी बैंड से जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो आसानी से चले जाते हैं चालन बैंड में। क्यों चले जाते हैं, क्योंकि इनके बीच क्या होता है, दोनों बैंडों के बीच अंतर क्या होता है, बिल्कुल भी नहीं होता, या आप लिख सकते हैं बहुत कम होता है। उसके बाद क्या लिखेंगे हम, अब बात करेंगे कुचालक की। कुचालक पदार्थों में इन दोनों बैंडों के बीच क्या होता है, बहुत ज़्यादा गैपिंग होती है। ज़्यादा गैपिंग के कारण क्या होता है, संयोजी बैंड से इलेक्ट्रॉन यहाँ तक चालन बैंड तक नहीं पहुँच पाते हैं। उसके बाद अर्धचालकों में क्या होता है, जो ये गैपिंग होती है वो कुचालकों से कम होती है और इसी गैपिंग को हम क्या कहते हैं, ई जी ईजी का मतलब है एनर्जी गैप, एनर्जी गैप का मतलब है ऊर्जा अंतराल। पूरा हमने आपको याद भी करवा दिया है, साथ में बस आपको क्या करना है, इस डायग्राम को अच्छे से समझ लेना है। डायग्राम अच्छे से समझ लेंगे तो आप बहुत आसान तरीके से इसके बारे में लिख पाएंगे, बिना किसी रटे हुए, बिना आप किसी जुगाड़ के, बिना किसी रटे हुए बहुत आसान तरीके से आप लिख सकते हैं। तो I hope आज के क्लास में हम आपको अच्छे से समझा पाए होंगे और I hope आप याद भी कर पाए होंगे। तो इस क्लास में इतने रखते हैं, अगले क्लास में जब मिलेंगे तो अगले एक नेक्स्ट टॉपिक को, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में आपको बताएंगे। इस क्लास में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।